CLASS9 की एक्सरसाइज 2.5 का क्वेश्चन नंबर 14, जिसमें कह रहा है without actually calculating the cubes find the value of each of the following. हमें एक्चुअल में कैलकुलेटिंग नहीं करनी है, यानी कि किसी आइडेंटिटी का यूज करते हुए हमें इनकी वैल्यू निकालनी होगी फर्स्ट और सेकंड की। सो ये, ये किस फॉर्म में है, सबसे पहले हम ये चेक करेंगे ये किस फॉर्म में है। माइनस ट्वेल्व क्यूब प्लस में सेवन क्यूब प्लस में फाइव क्यूब। सो ये किस फॉर्म में है, x cube plus y cube plus z की क्यूब की फॉर्म में। सो इसकी आइडेंटिटी हमने 13 में क्या प्रूव की थी, ये किसके इक्वल होता है, थ्री एक्स वाई जेड के इक्वल होता है। लेकिन इसके लिए क्या कंडीशन थी कि हमारा x plus y plus z जो है वो जीरो होना चाहिए। सो हम इस आइडेंटिटी को जब लगा सकते हैं जब हमारी एक्स वाई जेड की वैल्यू जीरो हो। तो सबसे पहले हमें चेक करना पड़ेगा कि x plus y plus z zero है या नहीं। सो एक्स है यहाँ पर माइनस ट्वेल्व, वाई है सेवन और जेड है फाइव। तो एक्स की जगह पर रखते हैं हम माइनस ट्वेल्व, वाई की जगह पर रखते हैं सेवन और जेड की जगह पर रखते हैं फाइव। सोल्व करेंगे इन्हें। सो सेवन और यहाँ पर minus twelve as it is और सेवन और सेवन और फाइव, सेवन और फाइव दोनों प्लस के हैं तो ऐड हो जाएंगे, सेवन और फाइव हो जाएगा ट्वेल्व। इन दोनों को कैलकुलेट करेंगे, ट्वेल्व में से इस ट्वेल्व को माइनस कर देंगे क्योंकि ये माइनस का है तो आ जाएगा zero. So x plus y plus z जो है हमारा जीरो आ गया, तो हम ये आइडेंटिटी यूज कर सकते हैं। ठीक है, सो यहाँ पर क्या है, एक्स क्यूब यानी कि माइनस ट्वेल्व का क्यूब प्लस में सेवन का क्यूब प्लस में जेड क्यूब यानी कि फाइव की क्यूब, ये किसके इक्वल होगी, थ्री एक्स, एक्स यानी कि minus twelve, so minus twelve, y, y यानी कि सेवन और जेड यानी कि फाइव। सिंपल इन्हें मल्टीप्लाई करेंगे और हो जाएगा हमारा सोल्व। सो सबसे पहले साइन कैसा आएगा, सभी पॉजिटिव हैं एक्सेप्ट दिस, ट्वेल्व माइनस का है तो सिंगल वैल्यू माइनस में है तो हमारा आंसर आएगा माइनस में ही। अब ट्वेल्व फाइव ज़ा सिक्सटी, सिक्सटी सेवन ज़ा फोर हंड्रेड ट्वेंटी, फोर हंड्रेड ट्वेंटी थ्री ज़ा वन थाउजेंड टू हंड्रेड सिक्सटी, हमारा आंसर हो जाएगा minus one thousand two hundred sixty. ठीक है, बिल्कुल इसी तरह हमें करना है सेकंड को। सेकंड में हमें दिया है ट्वेंटी एट क्यूब प्लस में minus fifteen cube plus minus thirteen cube. So ये भी किस फॉर्म में है, x cube plus y cube plus z cube की फॉर्म में है। तो सबसे पहले इसका फॉर्मूला क्या होता है, थ्री एक्स वाई जेड। तो सबसे पहले चेक करेंगे हम इसमें x plus y plus z zero के इक्वल होगा तो ही इसे हम अप्लाई करेंगे। सो एक्स, एक्स क्या है यहाँ पर twenty eight, so twenty eight, y, y है यहाँ पर माइनस फिफ्टीन, तो माइनस फिफ्टीन, और z है यहाँ पर minus thirteen, so minus thirteen. अगर इन सब का सम जो है वो जीरो आता है, so twenty eight as it is, minus fifteen और माइनस थर्टीन दोनों माइनस के हैं तो ये ऐड हो जाएंगे, साइन रहेगा माइनस का ही, तो फिफ्टीन और थर्टीन को ऐड करेंगे तो आ जाएगा ट्वेंटी एट, और ट्वेंटी एट में से ट्वेंटी एट को माइनस करेंगे जीरो। अगर हमारा आंसर जीरो आ गया तो हम इस आइडेंटिटी का यूज करेंगे। सो यहाँ पर है क्या है, एक्स क्यूब यानी कि ट्वेंटी एट की क्यूब प्लस में माइनस फिफ्टीन की क्यूब प्लस में माइनस थर्टीन की क्यूब किसके इक्वल होगा, थ्री एक्स, एक्स यानी कि ट्वेंटी एट, वाई, वाई यानी कि माइनस फिफ्टीन और जेड, जेड यानी कि माइनस थर्टीन। ठीक है, ये है हमारा एक्स, ये वाई और ये जेड। सो इन सबको मल्टीप्लाई करेंगे, उससे पहले देखते हैं साइन कौन सा आएगा। ये माइनस में है और ये माइनस में, तो माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा मल्टीप्लाई में और आए, आंसर आएगा हमारा प्लस में। सो इन सभी को जब मल्टीप्लाई करोगे तो हमारा आंसर आ जाएगा one sorry sixteen thousand three hundred eighty, sixteen thousand three hundred eighty. आपको सिंपल करना क्या है, इन सबको मल्टीप्लाई करना है। थ्री मल्टीप्लाई में ट्वेंटी एट मल्टीप्लाई में फिफ्टीन मल्टीप्लाई में थर्टीन, तो आपका आंसर आ जाएगा ये। ठीक है।